हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है STUDY POINT यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण सौ जीके क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। अगर आप चाहें तो इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ठीक है, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगी जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना होगा। लगभग 10 मिनट का ये वीडियो होगा जिसमें आपके 100 क्वेश्चन, 100 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो ये है तराई क्षेत्र। वन लाइनर क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में होगा ये हमारा वीडियो। उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या नगर किस नदी के किनारे बसा है? तो ये बसा है सरयू नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के समय उत्तर प्रदेश के किस शहर में राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की गई थी? तो ये है बलिया में। ठीक है, और इसी आंदोलन में महात्मा गांधी जी ने नारा दिया था, करो या मरो का। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश को कुल कितने आर्थिक क्षेत्रों में बांटा गया है? तो ये 4 आर्थिक क्षेत्रों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस परियोजना में बिहार, नेपाल और उत्तर प्रदेश सम्मिलित है? ये है गंडक परियोजना। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। अगला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख रहे हैं, देश की कुल कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत भाग उत्तर प्रदेश में है? तो 20% भाग। ठीक है, ये आप लोग याद कर लीजिएगा। और देश की कुल जनसंख्या का लगभग साढ़े सोलह, ठीक है, साढ़े सोलह प्रतिशत जो है भाग वो उत्तर प्रदेश में रहता है। और अगर बात की जाए कितना एरिया कवर करता है उत्तर प्रदेश, तो ये कवर करता है 7.33। ठीक है, इतना आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सरसों की कृषि किस मौसम की उपज है? तो ये है रबी की। ठीक है, अगला प्रश्न है आपके सामने, उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो ये थी सुचेता कृपलानी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में चौधरी चरण सिंह स्टेडियम स्थित है? तो ये है मुजफ्फरनगर जिले में। देखिए, इससे पहले UttarPradeshGk का एक और वीडियो जिसमें 100 क्वेश्चन को डिस्कस किया गया है, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रशेखर आज़ाद मुठभेड़ में कहाँ शहीद हुए थे? तो ये इलाहाबाद, जो कि अब प्रयागराज नाम कर दिया गया है योगी सरकार द्वारा। ठीक है, बदला हुआ नाम है, पहले ये इलाहाबाद था, अब ये प्रयागराज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नकदी फसल का क्या नाम है? यह है गन्ना, शुगर केन। सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन भी उत्तर प्रदेश में होता है, मगर सबसे ज़्यादा चीनी की मिल महाराष्ट्र में है। ये सारे फैक्ट आपको साथ साथ रिवाइज होते जा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में जहाँ गंगा यमुना का मिलान स्थल है उस स्थल को किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है संगम के नाम से। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जनपद में मुख्यतः लाल मृदा पाई जाती है? तो यह है मिर्जापुर, ठीक है, मिर्जापुर सोनभद्र में रेड सॉइल पाया जाता है। अगला प्रश्न है आपके सामने, उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो लखनऊ, जो कि उत्तर प्रदेश की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम किस जिले में पाया जाता है? ये भी क्वेश्चन पाँच से छः बार पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये ललितपुर में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र उत्तर प्रदेश में कहाँ है? तो ये है बरेली में। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिटिश शासनकाल में उत्तर प्रदेश की ग्रीष्मकालीन ग्रीष्मकालीन राजधानी कहाँ होती थी? तो ये थी नैनीताल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। उत्तर प्रदेश के ही नहीं, सभी राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, 1925 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुआ था? ये हुआ था कानपुर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश को वर्षा के वितरण के आधार पर कितने जलवायु विभागों में बांटा गया है? तो ये बांटा गया है दो विभागों में। नेक्स्ट प्रश्न है, फिलहाल उत्तर प्रदेश में कितने राष्ट्रीय उद्यान है? मैंने आपसे कहा था एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना होगा, तो इस क्वेश्चन को आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करिएगा आप लोग। किसान मित्र योजना उत्तर प्रदेश में कब शुरू की गई थी? ये की गई थी 18 जून 2001 में। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर रेशमी साड़ियाँ बनाई जाती हैं? तो अच्छा ये बताइए, यहाँ पे मेरठ होगा या वाराणसी होगा? ये आप लोग ज़रूर बताइएगा मुझे, ठीक है, मेरठ या वाराणसी। लखनऊ योजना किसके विकास से संबंधित है? यह है सड़कों के विकास के। अगला प्रश्न है आपके सामने, उत्तर प्रदेश की स्थापना किस कब है? यह है एक नवंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा कब घोषित किया गया था? तो ये किया गया था 1989 में। इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? नरौरा। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। अगला प्रश्न है आपके सामने, अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख केंद्र और उसके नेतृत्वकर्ता के नाम आपको याद कर लेना है, तो याद कर लीजिए। झांसी इंपॉर्टेंट है, फेमस भी है, आपको याद होगा, रानी लक्ष्मीबाई। तीन चीज़ में कंफ्यूजन होता है, मथुरा, मेरठ और कानपुर में। तो इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, बता दे रही हूँ मैं आपको फटाफट। झांसी लक्ष्मीबाई, बरेली खान बहादुर खान, कानपुर नाना साहब तात्या टोपे, फैज़ाबाद मौलवी अहमदुल्ला। नेक्स्ट है इलाहाबाद लियाकत खान, मथुरा देवी सिंह, मेरठ कदम सिंह। ठीक है, नेक्स्ट है सरोजिनी नायडू राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष पहली बार कब और कहाँ बनी थी? अभी मैंने डिस्कस किया था 1925 में कानपुर सेशन में इनकी अध्यक्ष कौन थी? सरोजनी नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में कितने ज़िले हैं? पिचहत्तर ज़िले हैं। नेक्स्ट है भारत कला भवन म्यूजियम कहाँ स्थित है? वाराणसी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस जिला के जनजाति द्वारा शेरा नृत्य किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ये किया जाता है ललितपुर। उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा कैनाल कौन सा है? ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, शारदा कैनाल। उत्तर प्रदेश के किस शहर में सुलहकुल त्यौहार मनाया जाता है जो कि हिंदू मुसलमानों की एकता का प्रतीक है? आगरा। ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के विधानसभा सदस्य 404 हैं, जिसमें 403 और एक कौन से हैं? नॉमिनेटेड। उत्तर प्रदेश के पहले लोकयुक्त कौन, लोकायुक्त कौन थे? विशंबर दयाल। चंद्रशेखर आज़ाद कौन सी पार्टी से संबंधित है? Indian Socialist Republic Force. Next है उत्तर प्रदेश की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1956। उत्तर प्रदेश के राजकीय पुष्प का नाम क्या है? ब्रह्मकमल, इसको पलाश भी कहते हैं। नेक्स्ट है नोएडा को किस वर्ष स्थापित किया गया था? 1976 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ, नोएडा को किस वर्ष स्थापित किया गया था? 1976 में। अयोध्या भगवान राम का जन्म स्थल है, किस जिले में स्थित है? फैज़ाबाद, जिसका नाम अब बदल करके अयोध्या कर दिया गया है। नेशनल शुगर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? कानपुर में है। उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? पहले ये यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? इलाहाबाद। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा भी गया है ये। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश में चौरसिया नृत्य कहाँ किया जाता है? जौनपुर में। उत्तर प्रदेश में जैव प्रौद्योगिकी जैव प्रौद्योगिकी पार्क कहाँ स्थित है? स्थापित किया गया है लखनऊ में। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में नॉलेज पार्क की स्थापना कहाँ की गई है? तो यह है ग्रेटर नोएडा। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश में प्रथम सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क की स्थापना कहाँ की गई है? लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क कहाँ स्थित है? ये भी लखनऊ में है।
नेक्स्ट है, इलाहाबाद के एल्फ्रेड पार्क का बदला हुआ नाम क्या है? तो यह है चंद्रशेखर आज़ाद। इलाहाबाद के एल्फ्रेड पार्क का क्या नाम हुआ, क्या हुआ नाम क्या है? यह है चंद्रशेखर आज़ाद। थोड़ा सेंटेंस में यहाँ पे प्रॉब्लम है तो ध्यान दीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज कहाँ पर है? कानपुर। ये क्वेश्चन अभी हाल ही के एग्जाम में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापन इकाई क्या है? बीघा है, आपको पता ही होगी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अंबेडकर नामक नक्षत्रशाला कहाँ स्थित है? रामपुर। कई बार ये क्वेश्चन सभी पूछे गए हैं। यमुना एक्सप्रेसवे कहाँ से कहाँ तक है? ग्रेटर नोएडा से आगरा तक। उत्तर प्रदेश में पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब प्रारंभ किया गया था? उन्नीस सौ बानवे में। ऐसे याद कर सकते हैं, ट्रिक है बही मतलब बानवे, ठीक है, ट्रिक है, आपको याद करना है किसी भी तरह। नेक्स्ट है, लखनऊ योजना किस चीज़ के विकास से संबंधित है? सड़क के विकास से। उत्तर प्रदेश में ज्ञानदीप शिक्षा योजना कब प्रारंभ की गई है? सितंबर 2002 में। किसान मित्र योजना उत्तर प्रदेश में कब प्रारंभ हुई? ये भी इम्पोर्टेंट है, जून 2001 को। अगला प्रश्न है, कार्यक्रम का प्रारंभ कब किया गया था? किस कार्य? मिड डे मील कार्यक्रम, ठीक है, उन्नीस सौ पंचानवे में। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? तो ये है लगभग इतना, याद कर लीजिए, जो कि भारत का कितना है सेवन पॉइंट थ्री थी, अभी मैंने ऊपर डिस्कस किया था आपसे। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश चौथा है, नंबर वन पे कौन सा है? राजस्थान। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करने वाला जिला कौन सा है? सोनभद्र, चार राज्य, ठीक है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ कौन कौन सी हैं? गंगना सॉरी गंगा, यमुना, रामगंगा, गोमती, केन बेतवा और घाघरा। सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? गोरखपुर में। सबसे कम वर्षा कहाँ पर होती है? मथुरा में, ठीक है, ये भी याद कर लेना है। उत्तर प्रदेश का टोटल जनसंख्या कितना है? इतना है, जो कि सिक्स लगभग सोलह साढ़े सोलह प्रतिशत, जो कि मैंने ऊपर आपसे डिस्कस भी किया था, याद कर लीजिएगा। साक्षरता दर कितनी है? ये है सिक्सटी सेवन, जिसमें पुरुषों की है सेवेंटी सेवन और महिला की पूछा जाता है तो ये है फिफ्टी सेवन, ये भी आपको याद कर लेना है। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? आठ हज़ार सात सौ ग्यारह किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? दूसरा है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश से होकर गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग कौन सा है? एन एच टू। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? एटीन फिफ्टी नाइन में। उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? इलाहाबाद से कानपुर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? सोनभद्र। उत्तर प्रदेश की प्रमुख लोकगीत कौन सी है? तो ये है बिरहा, चैती, कजरी, रसिया, फाग, आल्हा, पूरन भारत, पूरन भगत सॉरी, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य कौन सा है? ये कठफोड़वा, चरकुला, कर्मा, पांडव, पाई डंडा, धोबिन, धोबिया सॉरी धोबिया, राई एंड थारू। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? इलाहाबाद। उत्तर प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? महोबा। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? गाज़ियाबाद। उत्तर प्रदेश सबसे कम जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? ललितपुर। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला जिला कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर। उत्तर प्रदेश में सब सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? श्रावस्ती। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जिला कौन सा है? सीतापुर। उत्तर प्रदेश से सबसे कम अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति वाला कौन सा है? बागपत। देखिए यहाँ पे बात हो रही है अनुसूचित जाति में सीतापुर है, जनजाति में भी सीतापुर है। उत्तर प्रदेश में सबसे कम अनुसूचित जाति, सबसे कम में भी बागपत है। अनुसूचित जाति की बात की जाए तो अनुसूचित जनजाति की बात की जाए तो उसमें बागपत भी ही आएगा, ठीक है। जन जाति में भी सेम वही आंसर होगा, जनजाति में भी सेम आंसर होगा, जो कि है। उत्तर प्रदेश सबसे कम अधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? सोनभद्र, और सबसे कम बागपत, ठीक है। तो यहाँ हमने क्वेश्चन आपसे डिस्कस किया। Thank you.